हसीना बानो नाम है मेरा मैं ब्यार कोले से हूं बीए फस्टिर से और हिस्टर की क्लास चल रही थी हमारी डैट्स और दोसों बच्चे बैठेते तो टीचर ने बोला कि मतलब गोतम बुद का टॉपिक चल रहा था टॉपिक चलते चलते सर ने अचानक बोला कि आपको पता है लाफता अपने सरदा 25 तुकड़े कर दी है और उनको रह्म तक नहीं खा सही किया प कुछ आप किसी नहीं अ पूछा लगा यहां बैठी तो बोलना स्ट्राट हो गए आपको पता है मुसलिम ऐसे कहते हैं कि एक हिंदू को मारेंगे तो हजिका सवाब मिलेगा और दोग बोले का आप कहा जा रहे हैं, मैंने बोला आप सर कहा कैसे रहो ये चीज़ है, टॉपिक के अंदर चल रही है क्या, तो बोले नई टॉपिक में नहीं चल रही है, तो मैं आप कैसे कह रहे हूं, तो कि कुरान में लिखा हूआ है, मैंने बोले कुरान में लिखा हूआ है, मैं मुह पे मेरे गेट बंद कर दिया इस लड़की को बार मत जाने दो अको बार चली गई तो हंगामा हो जाएगा इसको यही पे रखो और बात को यही खतम कर दो जितने में राजु चौधरी आया राजु चौधरी ना बोला कि तू अगर थाने जा सकती है तो जा थाने जाके दिखा फिर हम तेरे साथ में क्या करते हो तू देख लेना और तू मैं खुद कहता हूं कि तू मुस्लिम हरामी हो हराम जाते हैं सब्मीट खाते हो और हरामी हो और मौमत पेगंबर साहब की नसल हो तूम तो तूम कभी सही नहीं रह सकते ऐसे करके फिर मैंने उसको बला को बैठा के रखा बोले बार चली गई तो तेरे को पता ही हम इतने सारे लड़के और क्या करेंगे तेरे साथ में मेरे को जबर्दस्ती अंदर बंद करके रखा सारे लड़कों ने फिर मैंने बार निकलने केरे मैंने हां बोला ठीक है मैं किसी को नहीं बोलूंगी बार जा पिर मेरे से पूछा और मीडिया के अंदर उस राजु चौधरी के वीडिया लोगे सारे तब मेरे घर पे आने के बाद में जबरदसी में से रिपोर्ट तक लिखा ली बोले मैं आपके साथ हूं और मैं आपका एक्षन लूगी लेकिन कोई एक्षन नी लिए उन्हों न भी 21 सारी की बात थी सताय सारी को मेड़म ने रिपोर्ट भी लिखा है लेकिन कोई एक्षन ने लिए अभी तक भी टीचर कों था टीचर का क्या ना पदम सिंग क्लास की चल रही थी और वहां के ही प्रोफेसर पदम सिंग जी उनके द्वारा टॉपिक से बाहर जाते हुए इसलाम की उपर मुहमत साब की उपर जातिवाद और एक भड़काऊ स्पीच देना कॉलेज के अंदर जो की विद्या का मंदिर है जहां विद्या से समन्द में बाते हैं आप जो आउट ऑफ सेलेबस बात कर रहे हो आउट ऑफ कोर्स जाके बात कर रहे हो ऐसी गलत बयान व किया फिर भी इनका कोई सुनवा ही नहीं हो रही है उस चीज़ को लेके उस चीज़ को लेकर आज जह में साब के पास आये हैं और यहां पर हम ग्यापन देखें हमारी नियाए की मांग करने है